क्रिकेट की इनसाइड खबरों के लिए सब्सक्राइब करें FLAME MEDIA और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिले क्रिकेट की एक्सक्लूसिव खबरें। रोहित हिटमैन शर्मा ने वो कर दिखाया जिसका फैंस को बेसब्री से इंतजार था। रोहित शर्मा ने बतौर ओपनर टेस्ट मैचों में शानदार आगाज किया और रोहित ने अपने पहले ही टेस्ट मैच में जबरदस्त शतक बना लिया और शतक भी ऐसा कि फैंस बेकाबू हो गए हिटमैन की बैटिंग देखकर। मगर सबसे मजेदार पल आया 50वें ओवर में, जब रोहित शर्मा ने अफ्रीकी गेंदबाज डैन पीट को दिखाई अपनी असली क्लास और जड़ दिए लगातार छक्के। तो आपको दिखाते हैं कैसे रोहित शर्मा ने 50वें ओवर में मचाया हंगामा और रोहित के लगातार छक्के मारने के बाद फिर क्या हुआ। तो आप भी हिटमैन को पसंद करते हैं तो वीडियो को शेयर करें और हाँ, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। तो रोहित शर्मा ने वो कर दिखाया जिसके बारे में शायद कप्तान और कोच तक ने भी नहीं सोचा होगा। सबको उम्मीद थी कि रोहित अच्छा खेलेंगे, लेकिन अपने ओपनिंग डेब्यू में ही शतक जड़ देंगे, ऐसी उम्मीद कम ही लोगों को थी। मगर रोहित शर्मा ने तो शतक भी बनाया और शतक भी ऐसा कि दुनिया रोहित की दीवानी हो गई है। मगर इस मैच का असली मजा आया 50वें ओवर में, जब रोहित शर्मा ने बॉलर की ऐसी हालत कर दी कि वो रोने के बजाय हंसने लगा। तो असल में रोहित शर्मा के सामने 50वां ओवर लेकर डैन पीट आए और ऑफ स्पिनर डैन पीट को रोहित शर्मा पहले भी काफी रन मार चुके थे और इस ओवर की चौथी बॉल पर रोहित शर्मा ने कदमों का इस्तेमाल किया और मिड विकेट की तरफ तगड़ा शॉट मारा। रोहित का शॉट ऐसा था कि बॉल सीधे बाउंड्री से बाहर जाकर गिरी और छक्का हो गया। ऑफ स्पिनर डैन ने अगली बॉल मिडिल स्टंप पर डाली। ये अच्छी बॉल थी, लेकिन रोहित ने इस अच्छी बॉल को भी इस बार लॉन्ग ऑन बाउंड्री के बाहर 6 रन के लिए भेज दिया। रोहित शर्मा ने इस बार लॉफ्टेड शॉट मारा और रोहित ने लगातार 2 छक्के मार दिए और रोहित से छक्कों वाली मार खाकर बॉलर डैन पीट की हालत बेहद खराब हो गई और वो रोने के बजाय हंसने लगा। वहीं कप्तान फाफ डु प्लेसी भी हैरान हो गए। यही नहीं, इसके 2 ओवर बाद रोहित शर्मा ने केशव महाराज को एक और लंबा छक्का मारा और कुल मिलाकर पहले दिन अपनी पारी में 5 छक्के उड़ाए और प्रोटियाज बॉलर को कहीं का नहीं छोड़ा। रोहित ने दिखा दिया कि उन्हें हिटमैन क्यों कहा जाता है और वनडे और टी20 जैसी बैटिंग वो टेस्ट मैचों में भी कर सकते हैं। वैसे रोहित का अंदाज देखकर तो यही कहा जा रहा है कि अब टेस्ट मैचों में वीरेंद्र सहवाग के सारे रिकॉर्ड्स को रोहित शर्मा ही तोड़ेंगे। तो आपका क्या कहना है? आप भी रोहित को लेकर कमेंट जरूर करें और वीडियो को शेयर भी करें। FLAME MEDIA report.